ये व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग, welcome back to another game play video. तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं minecraft. तो आप सभी लोग को याद होगा कि लास्ट वाले एपिसोड में मैंने अपने कासल के अंदर एक बहुत ही बड़ा विलेजर ट्रेडिंग हॉल बनाया था, क्योंकि मुझे ना काफी सारे लाइब्रेरियन से ट्रेडिंग करके एक मेंडिंग एन्चेंटमेंट बुक चाहिए थी। अब यार देखो ये इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए थी क्योंकि मैं जब भी माइनिंग करने चाहता था अपनी डायमंड पिकैक्स यूज करता था, और भाई उसके अंदर जितनी भी हेल्थ होती थी ना मैं सारी खत्म कर देता था, और उसके बाद जो डायमंड्स मेरे पास रहते थे तो उससे मैं रिपेयर करवा लेता था, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती थी। बट सीन ये था कि डायमंड बहुत मुश्किल से आते हैं और मैं सारे के सारे रिपेयर करवाने में वेस्ट कर देता था। तो जो मेंडिंग एन्चेंटमेंट है गाइस, उससे मैंने तो ये सोचा था कि भाई अपनी जो पिकेक्स है वो अनलिमिटेड हेल्थ वाली हो जाएगी, बट ऐसा तो नहीं हुआ, पर कोई दिक्कत भी नहीं हुई है। देखो इस टाइम पर जो अपनी पिकेक्स है ना गाइस, इसकी हेल्थ है 1912, ठीक है, और मैं इसे जितना यूज करूंगा इसकी हेल्थ उतनी कम होती जाएगी, बट मैं इसकी हेल्थ बढ़ा भी सकता हूं। वो कैसे, वो मैं आपको दिखाता हूं। तो मुझे कुछ नहीं करना, सबसे पहले जो पिकेक्स है ना इसको मेरे को अपने दूसरे वाले हैंड में ऐसे पकड़ के रखना है। लास्ट टाइम मेरे को ये चीज सच्ची में नहीं पता थी, और ये बारिश अलग शुरू होगी। चलो अब अच्छी बात है कि और मॉब्स आएंगे, तो मुझे कुछ नहीं करना, यहां पर जाकर जो मॉब्स हैं उन्हें मारना है। बाकी ये ये क्या चीज है भाई, एक सेकेंड, ओ भाई ये क्या था, एक अबे ये क्या है, ये क्या जादू है, एक सेकंड भाई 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 ये क्या सीन था, एक सेकंड भाई ये तो मैं कुछ पहली बार ही देख रहा हूँ भाई। <laughs> अबे भाई ये क्या हो गया, एक सेकंड एक सेकंड यार, मेरा इतना बड़ा कासल है, मैं अंदर कहाँ जा रहा हूँ छुपने, ये चीज़ मैंने इसीलिए तो बनाई है। तो गाइस अभी ना जल्दी से मैं ऊपर चलता हूँ, बट ये था क्या यार, एक सेकंड मेरे को समझ नहीं आ रहा ये हुआ क्या है भाई। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, मेरे को ना गाइस इस टाइम पर बहुत ज्यादा डर लग रहा है। ये कौन से प्राणी यहाँ का टपक गए, ऊपर से एक बिजली गिरी, ये तो बिल्कुल यार एकदम हॉलीवुड मूवीज टाइप हो रहा है यार सच्ची में। अभी कहीं थोर वोर ना आ जाए, उससे पहले मैं अंदर निकल लेता हूँ। बेटा तेरा मैं मुंह तोड़ दूंगा, तुम्हारी ऐसे की तैसी। नेदर राइट स्वॉर्ड है मेरे पास, ओ भाई <laughs> उसके पास यार मतलब कि वो लेकर बैठा हुआ है। गाइस सबसे पहले ना मैं कासल के अंदर चलता हूँ, मुझे नहीं मालूम ही क्या हुआ। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल ये जो मेंडिंग एन्चेंटमेंट है ना इसका मैं काम आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। आपने इसकी हेल्थ 1912 देखी थी, बट अभी ना गाइस यहाँ पर मैंने मॉब्स मारे, इनको मार के मुझे एक्सपी मिलेगी, और अभी देखना क्या होगा, ठीक है। 1912 एचपी से एचपी मेरी बढ़ने लग जाएगी, और मेंडिंग एन्चेंटमेंट का यही काम है, बंदे मारो एचपी बढ़ाओ। ये देखो पहले 1912 थी, अब 1952 हो गई है। तो बस कुछ नहीं करना, बस लेफ्ट हैंड में पकड़ के रखनी है। बाकी तो भी इसकी हेल्थ बहुत ज्यादा है, बट जब कम हो जाएगी तो मैं इसे रिपेयर करूंगा। बाकी यार अब मेरे को एक और एक्सपी फार्म दोबारा से बनाना पड़ेगा, क्योंकि अब चीजें रिपेयर करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। बट गाइस आज ना मैं एक बहुत ही कमाल की चीज करने जा रहा हूं। आप लोग शायद से जानते होंगे एक मॉन्स्टर है जिसका नाम विदर या फिर वेदर करके कुछ है, तो उसी मॉन्स्टर को ना गाइस हमें आज पहले खुद ही हम बनाएंगे और फिर खुद ही उसे मारेंगे। बाकी तो यार सबसे पहले ना उस मॉन्स्टर को बनाने के लिए हमें जाना पड़ेगा नेदर पोर्टल में, और वहां पर जाकर ना हमें वेदर स्कल्स कलेक्ट करने पड़ेंगे, जो कि मेरे को वहां पर स्केलेटन्स होते हैं ना उनको मार के मिलेंगे, बट बहुत कम चांस होता है। इसलिए ना गाइस हम लोग यहाँ पर लूटिंग 3 की एन्चेंटमेंट बुक बनाने वाले हैं। वैसे यार यहाँ पर जो मेरी गोल्डन स्वॉर्ड है ना, इसके अंदर लूटिंग थ्री लगी हुई है, बट मतलब लूटिंग थ्री से क्या होता है ना, चीज़ें मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। बट अभी ये जो गोल्डन स्वॉर्ड है इसकी एचपी बहुत कम होती है, तो मेरे को ना यार एक लूटिंग स्वॉर्ड की एन्चेंटमेंट बुक बनानी पड़ेगी। उसके लिए मेरे को चाहिए होंगे लैपिस लज़ूली या फिर मेरे को कोई लाइब्रेरियन चाहिए होगा जो कि मेरे को लूटिंग थ्री दे दे। बाकी यार ट्रेडिंग करनी पड़ेगी दबा के। और गाइस मैंने potion of fire resistance already बना रखे हैं, क्योंकि गाइस अभी मैं जाने वाला हूँ सीधा नेदर में। बाकी यार एक बार ना सो जाते हैं। तो चलो गाइस फटाफट से प्यारी सी झपकी मार लेते हैं। नेक्स्ट डे उठ के काफी सारे काम करने हैं, लैपिस लज़ूली लेने जाना है और मेरे को ना guys potion of fire resistance तो मैंने बनाया है और सोच रहा हूँ मैं पोशन ऑफ रीजनरेशन भी बना लूँ। तो गाइस यार देखो जो स्केलेटन होते हैं ना उनसे क्या होता है, हमारे ऊपर ना वो इफेक्ट छोड़ देते हैं, जिससे जो हमारी एचपी है ना वो ऑटोमेटिकली जाने लग जाती है। तो इसलिए ना मेरे को इस इफेक्ट से बचने के लिए पोशन ऑफ रीजनरेशन बनाना पड़ेगा। क्रीपर नहीं भाई, भाई भाई गया, सब गया, सब गया भाई सब। मेरे को पता था भाई ये क्या हो रहा है आज तो भाई दिन ही खराब है भाई। एक सेकेंड यार इसका मैं क्या करूं। ओ भाई साहब सारा का सारा सामान क्रीपर ने कचरा कर डाला। चलो कोई नहीं गाइस, अभी फिलहाल यहाँ पर मेहनत लगने वाली है, बट अब ये सारा का सारा सामान ना मेरे को उठा कर रखना पड़ेगा। लेकिन मेरे पास ना एक गजब का आइडिया है, तो सबसे पहले इसको तोड़ो यार। एक मिनट रुक जाओ गाइस, अभी दिमाग की दही हो गई है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर तुम्हारे भाई ने प्रो दिमाग लगा के सारा का सारा सामान जो है एक ही बार में इन चेस्ट के अंदर स्टोर करवा दिया है। खैर थोड़ा बहुत सामान बाहर बाकी रह गया, चलो कोई दिक्कत नहीं। अभी ना गाइस देखो यहाँ पर पोशन ऑफ फायर रेजिस्टेंस तो मेरे पास है, बट अभी ना गाइस मेरे को बनाना है पोशन ऑफ रीजनरेशन। और जहां तक मुझे याद है सबसे पहले देखो नेदर वॉट तो मेरे को चाहिए होगा, और बाकी यार काफी सारा खाना मेरे पास पड़ा हुआ है। तो चलो और अभी ना जल्दी से इसे इसके अंदर डालता हूँ, अब तक अपना पकते रहेगा और जब तक मैं अपना पोशन ऑफ रीजनरेशन बनाऊंगा। तो सबसे पहले ना गाइस मेरे को यहाँ पर तीन बोतल में पानी भर के लाना पड़ेगा, ठीक है। तो जल्दी से ना इनके अंदर पानी भर कर आते हैं, और पानी वैसे बगल में ही नदी है, जल्दी से मिल जाएगा। वैसे एक स्केलेटन वहां पर और बचा हुआ है। यार ये क्रीपर ने ना बेमतलब का काम बढ़ा दिया, वरना यार अभी तक तो हम कितना काम कर चुके होते, लैपिस लज़ूली भी ले आता और क्या पता हमें लूटिंग थ्री भी अभी तक मिल जाती। खैर छोड़ो, छोटी मोटी दिक्कतें आते रहती हैं तो इनका भी सामना करना चाहिए। बाकी ये हुआ क्या था आप लोग कमेंट में जाकर मेरे को जरूर बताना, ठीक है। मैं अभी भी बहुत कंफ्यूज हूँ कि वो बिजली गिरी और वो एक बंदे तीन बन गए और उनके ऊपर स्केलेटन आ गया, वो भी फुल एन्चेंटेड, ठीक है। तो अभी यहाँ पर मैंने ये बॉटल्स तो रख दिया, फिलहाल एक नेदर what रखते हैं। तो गाइस अभी ना फिलहाल मैं ऑलमोस्ट सारी की सारी चेस्ट चेक कर चुका हूँ, बट यार इनमें से किसी में भी ग्लो स्टोन पाउडर नहीं है। बाकी ओके तो ये तो पड़ा ग्लो स्टोन पाउडर। तो चलो गाइस अभी फिलहाल काफी सारा ग्लो स्टोन पाउडर मिल गया और ये ऑकवर्ड पोशन है, इसके अंदर हमें बस एक ग्लो स्टोन पाउडर डालना है। बाकी मेरे पास गन पाउडर भी है ना, चलो ठीक है गन पाउडर भी इससे मैं स्प्लैश वाले बना लूंगा। तो जल्दी से इसे भी बनने देते हैं और ये शायद से पोशन ऑफ रीजनरेशन बन जाएगा। बाकी मेरे को अच्छी सी रेसिपी याद नहीं है, वैसे जहां तक है बन जाना चाहिए। बाकी यार अपने कासल के अंदर मैं काफी सारी कैट्स पालने वाला हूं ताकि क्रीपर्स कम से कम आए। तो गाइस अभी ना जल्दी से सबसे पहले मैं चले जाता हूँ। ओ ओ ओ एक सेकेंड, अपनी डायमंड पिकेक्स मैं कहाँ ले जा रहा हूँ? डायमंड पिकेक्स यहीं रखते हैं। और गाइस अभी ना एक सेकेंड गाइस, मेरी भाई साहब मेरी शवल कहाँ चली गई डायमंड वाली? भाई इतनी मुश्किल से चीजें मिलती है और गायब हो जाती है भाई, पता नहीं कहाँ चलेगी, किसी चेस्ट में ही चली होगी। खैर बाद में ढूंढेंगे, इतनी सारी चेस्ट ढूंढना पड़ेगा। तो इसको मैं यहीं पर रख देता हूँ और ये वाली शवल ले लेते हैं टेम्पररी, और बाकी जो खाना पका था वो भी मैं थोड़ा बहुत ले लेता हूँ। और गाइस अभी सबसे पहले मैं जाने वाला हूँ लैपिस लजूली ढूंढने। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं भागते भागते थोड़ा बहुत आगे आ गया हूँ और यहाँ पर मेरे को एक माइन मिली थी जिसमें मैं उस तरफ से घुसा और इस तरफ से निकल गया भाई। आज मतलब कि एक माइन भी नहीं मिल रही है। चलो फिलहाल सामने की तरफ में ना मेरे को एक केव टाइप कुछ और दिख रहा था। चलो गाइस फाइनली मेरे को एक माइन मिल गई, तो जल्दी से इसके अंदर चलते हैं और देखते हैं कि हमें यहाँ पर लैपिस लजूली मिलता है या फिर नहीं मिलता। वैसे मिलेगा तो, बट थोड़ा बहुत नीचे जाके मैं भाग पीछे क्रीपर। ओ भाई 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 पानी में मैं बिल्कुल लिटरली स्टक हो गया था। बाकी सामने की तरफ में एक क्रीपर चूरन हो रहा, आजा तेरी भैंस के रंग सिर फाड़ दूंगा तेरा, निकल निकल निकल। तो चलो गाइस अभी फिलहाल ये भी मर गया। बाकी ये माइन है या फिर कोई झरना पूरा, भाई इतनी ज्यादा नदियां जा रही है यहाँ से, मैं क्या बोलूं। बाकी यार थोड़ी बहुत नदी तो मैं बंद कर ही सकता हूँ। ले भाई तू, इसके ऊपर मैंने ये लगा दिया। और बाकी ये आ, ओके तो यहाँ पर ये रेंडर नहीं हो रहा था। तो चलो यार अभी जल्दी से ना थोड़ा सा इस साइड पर चलते हैं। बाकी उस साइड तो मैं नहीं जाने वाला क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा पानी है, इस तरफ में थोड़ा बहुत शांत मामला है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं इस माइन में भागता भागता काफी आगे आ गया हूँ। बट यार यहाँ पर मैं कोई लैपिस लजूली मिलने का नाम नहीं ले रहा। और यहाँ पर बैट्स को मारने पे ये एंडरमैन चिढ़ जाते हैं क्या, मुझे लिटरली नहीं पता था। एंडरमैन तू बहुत बुरी तरह पिटेगा मेरे से, मेरे को मार मत दियो भाई, इतना सारा सामान है। और ये मैं गलती से मरा ना भाई, बहुत ज्यादा बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। आ जाता चल तेरी ऐसी की तैसी, एक और खाएगा एक और खाएगा, निकल फिर यहाँ से। <laughs> चलो इसको मैंने मार दिया। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं भागते भागते काफी आगे आ चुका हूँ। बट यार अभी तक मेरे को एक भी लैपिस लजूली नहीं मिला भाई। इतनी ज्यादा किस्मत कैसे खराब होगी। एक तो मेरे को ये नहीं समझ आ रहा है लैपिस लजूली हो रहा है या फिर डायमंड, भाई मिलने का नाम ही नहीं ले रहा। मैं तब से उसे ढूंढने जा रहा हूँ। बाकी मैं पता नहीं कैसी जगह पर आया हूँ। लैपिस लजूली तो छोड़ो, यहाँ पर डर्ट मिल रहा है। और सामने की तरफ में देखो भाई ये स्केलेटन है, ज़ोंबी को मार रहा है और अब ये इसका मुंह तोड़ेगा। मार इसकी भैंस की रंग, सिर फाड़ दे इसका। बहुत सही बहुत सही, मैं अपना जा रहा हूँ, तुम दोनों खेलो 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 खेलो। वन we one match हो गया इनका, तो मैं अपना <laughs> यहाँ से निकल लेता हूँ। बाकी एक भी लैपिस लजूली है क्या, तेरी ऐसी की तैसी। भाई इधर कुछ ज्यादा मॉब्स नहीं आने लग गए हैं बेमतलब के, तेरी भैंस की रंग निकल यहाँ से। तो चलो गाइस अभी फिलहाल मैंने इसको मार दिया। बाकी अभी तक मेरे को एक भी लैपिस लजूली नहीं मिला है। सबसे पहले तो इस लावा को बंद करो भाई, मैं जा रहा हूँ यार, किस्मत ही खराब है, मेरे को नहीं खेलना। तो गाइस यार मेरे को पता है क्या लग रहा है कि लैपिस लजूली नाम की कोई चीज ही नहीं होती भाई, मतलब कि इतनी देर में तो आराम से मिल जाता था। चलो गाइस फाइनली मिल गया भाई, इतना ज्यादा ढूंढने के बाद मिला भाई, मैं क्या बताऊं। तो चलो भाई फाइनली थोड़ी बहुत तो खुशी हुई। ओके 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 ओके, मुझे पता है तुम लोग गुस्से में हो, मेरे को गाइस यहाँ से निकलना पड़ेगा वरना बहुत बुरी तरह मारेंगे। इनसे पंगा लूंगा ना तो सीधी सी बात है मरने वाला हूँ, क्योंकि थोड़े बहुत नहीं काफी ज्यादा है। तेरी भैंस की टांग नीचे ही आके कूटूंगा अभी। तो चलो गाइस अभी फिलहाल जय तैसे मैं बचकर इधर आ गया हूँ। ओके तो यहाँ पर और लैपिस लजूली मिल गया। बाकी एक नहीं एक और ब्लॉक है, तो चलो दो ब्लॉक और थे तो दोनों के दोनों मैंने ले लिया है। बाकी आगे की तरफ में रास्ता बंद है। तो यार अभी बहुत कम लैपिस लजूली है भाई, मैं तो इतनी ज़्यादा उम्मीद लगा कर आया था कि कम से कम 150 तो लेकर ही जाऊंगा, बट यहाँ पर भी मेरे को 40, ओ भाई 50 तो होने वाला, अच्छी बात है। चलो आजा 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 आजा। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं सीधा उस केव से बाहर आ चुका हूँ और मैं भागते भागते पहुंचने वाला हूँ सीधा अपने कासल में। बाकी मेरे पीछे अगर आप देखना चाहोगे तो देखो कितने सारे मॉब्स मेरा पीछा कर रहे हैं और इनको भी पता नहीं है कि ये मेरा कासल आ चुका है, सबको कूटूंगा। और सामने की तरफ में देखो वही वाला स्केलेटन हॉर्स है, ये शायद से स्केलेटन हॉर्स यही होते होंगे। ओके एक मेरे कासल में क्या कर रहा है बे, मैं तेरा मुंह तोड़ दूंगा। गोलम वोलम अंधे हैं क्या, इनको मारते क्यों नहीं है, पता नहीं यार क्या सीन है। बाकी यार देखो यहाँ पर मेरा पोशन ऑफ रीजनरेशन भी बन गया है। तो जल्दी से ना गाइस यार सबसे पहले मैं चल के यहाँ पर सो जाता हूँ। बाकी नेक्स्ट डे जो जो काम की चीज़ें वो बनाएंगे और फिर मैं जाने वाला हूँ सीधा नेदर पोर्टल में। और गाइस मेरे को एक फोर्ट्रेस पता है जहाँ पर काफी सारे वो ब्लैक वाले स्केलेटन है वो होते हैं, उन्हीं को मारना है। पर पहले लूटिंग थ्री की एन्चेंटमेंट वाली मेरे को स्वॉर्ड बनानी है, चाहे वो डायमंड की हो चाहे वो आयरन की। तो चलो यार जल्दी से सबसे पहले सो जाते हैं। तो चलो गाइस फाइनली सुहाना सा एक और दिन हो चुका है। बाकी यार यहाँ पर जितना भी लैपिस लजुली मैं लेकर आया था उसको सबसे पहले रुक जाओ यार, मेरे को ना अपनी आयरन स्वॉर्ड लेकर आनी पड़ेगी। बाकी आयरन स्वॉर्ड में लगाऊंगा तो यार बहुत ज़्यादा बेकार रहेगा। एक काम करता हूँ, जो मेरी नेदरराइट स्वॉर्ड है ना इसी पर हम लोग लगाने वाले हैं इस टाइम पर। तो चलो गाइस अभी ना जल्दी से अपनी स्वॉर्ड पर यहाँ पर लूटिंग थ्री के एन्चेंटमेंट लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये रख दिया, इधर रख दी लैपिस लजुली। बाकी यार यहाँ पर एफिशिएंसी वन, प्रोटेक्शन वन और पावर वन। ये कैसा है भाई, एक मिनट। अच्छा मेरा एक्सपी लेवल 6 है इसलिए हो रहा है ऐसा। तो गाइस मेरे को ना कुछ मॉब्स मार के सबसे पहले अपने एक्सपी लेवल बढ़ाना पड़ेगा। चलो ठीक है ठीक है ठीक है। तो चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं। अभी ना सबसे पहले यहाँ पर आ, मैंने ले तो लिया था ना, चलो ठीक है। तो सबसे पहले जो मेरा एक्सपी लेवल छः हो रखा है ना गाइस, इसको बढ़ाते हैं जल्दी से। वैसे इसमें बहुत टाइम वेस्ट होने वाला है, इससे बढ़िया मैं एक काम करता हूँ, काफ़ी सारे ना मतलब शुगर केन जो मेरे पड़े हैं उनको लेकर आता हूँ, उनसे पेपर्स बनाता हूँ और पेपर्स ले आकर इन लाइब्रेरियन से ट्रेड करता हूँ। देखते हैं इनमें से कोई मेरे को क्या पता लूटिंग थ्री दे दे। बाकी यार मेरे को ना सबसे पहले तो मेरे को इनकी लैक्टन चाहिए होगी, एक बार पता कर लेता हूँ इनके पास क्या क्या है। तेरे पास क्या है भाई, यहाँ पर सब प्रोटेक्शन थ्री है भाई, ये लोग आराम से दे देंगे, तुम पे मेरे को पूरा विश्वास है। इसके पास ब्लास्ट प्रोटेक्शन है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर कम से कम दस पंद्रह बारी मैं इस लाइब्रेरियन की लैक्टन तोड़ के दोबारा लगा चुका हूँ। और गाइस फाइनली अब मेरे को यहाँ पर ये लूटिंग फर्स्ट के एन्चेंटमेंट दे रहा है। तो गाइस जल्दी से ना यहाँ पर इससे एक बुक ले लेता हूँ, बाकी दो आ जाएगी, दो ले लेते हैं। और गाइस वैसे ना अभी मेरे पे और एमरल्ड होंगे तो मैं तीसरी भी बुक ले लूंगा। और वैसे ना मेरे को एक चीज़ नहीं पता कि लूटिंग फर्स्ट मिलती है या फिर लूटिंग सेकंड थर्ड भी मिलती है, या फिर ऐसा होता है कि लूटिंग फर्स्ट पे लूटिंग फर्स्ट लगा देते हो और लूटिंग टू बन जाती है। तो भी ना जल्दी से कर कर देखते हैं क्या सीन है, फिर मैं और एमरल्ड ले जाऊंगा। बाकी भी मेरे को हंड्रेड परसेंट तो नहीं पता। सबसे पहले मेरे को अपनी स्वॉर्ड यहाँ पर रखनी है। बाकी लूटिंग फर्स्ट यहाँ पर मैंने रखी और ये देखो अपनी जो स्वॉर्ड है उसके अंदर लूटिंग फर्स्ट लग चुकी है, दोबारा से लगाना। ओके तो यहाँ पर ये लूटिंग टू हो गई है। बाकी एक सेकंड, एन्चेंटमेंट कॉस्ट इलेवन। अबे शिट यार गाइस अभी ना गड़बड़ ये होगी कि मेरा एक्सपी बहुत कम है, तो मेरे को ना गाइस एक बार अपने एक्सपी फार्म जाकर मॉब्स मारने पड़ेंगे। तो चलो गाइस फाइनली पूरे के पूरे एक घंटे तक मॉब्स मारने के बाद मेरी जो एक्सपी इस टाइम पर 27 हो चुकी है। बाकी यार जो मेरा यहाँ पर माइन शाफ्ट वाला एक्सपी फार्म था ना भाई, वहां पर तो काफी सारे मॉब्स थे, तो काफी जल्दी एक्सपी बढ़ गई, वरना फिर बहुत ज्यादा टाइम लग जाता। और गाइस यही वो हॉर्स था ना जो कि उस टाइम बहुत चौड़ा हो रहा था। चलो अभी फिलहाल मैंने इसको मार दिया। बाकी ये कुछ नहीं कह रहा था, जो उसके ऊपर स्केलेटन थे वो मेरे को कह रहे थे। बाकी ये जो हॉर्स है ना मेरे को काफी यूनिक बंदा लगा, मतलब कि कोई यूनिक एनिमल लगा, इस टाइप का एनिमल मैंने पहले कभी नहीं देखा था। बाकी यार अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने काफी सारी ट्रेडिंग भी कर ली थी बीच में आकर, मेरे पास थर्टी फाइव एमरल्ड हो चुके हैं। और गाइस अभी ना मेरे को एक मस्त रेसिपी पता चली है, मतलब कि लूटिंग वन जो होती है ना गाइस उसी से लूटिंग थ्री की बुक बन जाती है, ये बात मेरे को नहीं पता थी। तो अभी ना गाइस सबसे पहले काम करता हूँ, यहाँ पर मेरे पास जगह तो है नहीं, क्योंकि जितने भी मॉब्स मारे उनसे काफी सारा रॉटन फ्लैश मिला था, तो भाई बिल्कुल भी जगह नहीं बची है। तो फालतू का सामान सारा मेरे को यहाँ पर फेंकना पड़ेगा। तो जल्दी से जितना भी फालतू सामान है फेंकते हैं। और गाइस इसके बाद देखो अभी मैं ना लूटिंग वन वाली बुक से ही लूटिंग थ्री की बुक बनाकर अपनी स्वॉर्ड के अंदर लूटिंग थ्री की एन्चेंटमेंट लगाऊंगा। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने काफी सारा शुगर केन कलेक्ट कर लिया है। तो गाइस अभी ना जल्दी से सबसे पहले मैं यहाँ से बाहर निकलता हूँ और गाइस ये दूसरी रात भी यहाँ पर होने वाली है। और फाइनली जितना भी सामान था ना सारा मैंने कनेक्ट कर लिया। बाकी यार एक गलती मैंने ये कर दी थी कि जो पोशन ऑफ रीजनरेशन होता है ना उसकी मेरे को रेसिपी सही से पता नहीं थी, तो उसके लिए हमें घास को मारना पड़ता है, उससे फिर एक चीज़ मिलती है वो मेरे को चाहिए। बाकी वो यहाँ पर ग्लोस्टोन पाउडर से नहीं बनता, ठीक है। तो चलो यार अभी ना सबसे पहले काम करता हूँ, यहाँ पर जितना भी है ना इससे मैं शुगर लेता हूँ। वैसे मेरे को यार और एमरल्ड्स की तो जरूरत है ही नहीं, मैं बेमतलब में ही पेपर ले रहा हूँ भाई, मेरे को और एमरल्ड की ट्रेडिंग नहीं करनी। अभी जितना सामान है ना उसी से ट्रेडिंग करते हैं, देखते हैं कि ये अगर मेरे को एक दो लूटिंग वन की बुक और दे देगा ना तो गाइस अपना काम हो जाएगा। बाकी जो हॉर्स है ना गाइस काम का बंदा है, इसको अपने पास पाल के रखेंगे। तो चलो यार छोड़ो, ये तो अपना आते जाते रहेंगे। बाकी यार यहीं कहीं पर वाला विलेजर था जो कि मेरे को लूटिंग वन दे रहा था, तो देखो भाई यही है वो विलेजर। तो अभी ना गाइस यहाँ पर मेरे को इसको ये वाली बुक लेनी है। तो चलो गाइस अभी फिलहाल से मेरे को एक और लूटिंग वन दे दी। बाकी यहाँ पर एक और लूटिंग वन मेरे को लेनी है, बट अपने पास किस चीज की कमी है, रुक जाओ। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने इसके पास से टोटल चार लूटिंग वन की बुक और ले लिया है। और गाइस अभी ना जल्दी से मैं यहाँ से निकल लेता हूँ। बाकी यार इधर काफी सारे क्रीपर्स आ गए हैं, तो सबसे पहले चल के मैं सो जाता हूँ, फिर नेक्स्ट डे उठ के हम लोग अपनी स्वॉर्ड पे एन्चेंटमेंट लगाएंगे। और बाकी जो जो काम है सब हो चुका है और सीधा हमें नेदर जाना है और वहां पर जाके ब्लैक वाले स्केलेटन्स को मार के अपना सारा सामान लेकर आना है। तो गाइस अभी जल्दी से चल के सोते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया से सुबह हो चुकी है और मैं सो के भी उठ चुका हूँ। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, यहाँ पर एक बढ़िया सी आयरन स्वॉर्ड अपने साथ में लेकर चलता हूँ, क्योंकि गाइस यार ये भी थोड़ी बहुत यूज आ सकती है बीच रास्ते में। बाकी जो अपनी शवल वगैरह वो चेंज करा लेते हैं, डायमंड वाली तो पता नहीं किस चेस्ट में चली गई होगी। थोड़ा बहुत खाना भी अपने साथ लेकर चलना है। बाकी तो सब कुछ हो चुका है। एक आध पिकेक्स इसके अंदर है क्या यार, मेरे को पिकेक्स भी चाहिए, वैसे गोल्डन वाली है, चलो गोल्डन तो नहीं, यहाँ पर मैं अपनी आयरन वाली ले लेता हूँ, यही काम आ जाएगी। तो गाइस अभी ना जल्दी से मैं निकलता हूँ सीधा बाहर। लूटिंग वन की जितनी भी है सारी मेरे को अपनी स्वॉर्ड पर लगानी है और देखते हैं कैसे काम करती है। मेरे को पता तो चला है बट अभी तक मैंने ट्राई नहीं करा। बाकी क्रीपर तेरे को तेरे को नहीं चैन आएगा ना, इधर निकल यहाँ से। ओ भाई फूटेगा ये, मैं बहुत क्लोज चला गया इसके यार, ऐसे चलते रहा ना तो। ओ भाई एक सेकंड, यहाँ पर ये इन्फेस्टेड वाले तो ओ ओ ओ अच्छी बात है कि नीचे पानी था, वरना बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाती भाई। ये कहाँ से आ जाते हैं यार। तो चलो गाइस अभी ना जल्दी से यहाँ पर जो मेरी नेदरराइट स्वॉर्ड है इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ, इसके अंदर एक और लूटिंग में लगाता हूँ। और यहाँ पर देखो अभी शार्पनेस फोर एंड लूटिंग टू हो चुकी है, तो अभी जल्दी से इसको यहाँ पर रखते हैं। और गाइस अब ना अगला जो चीज़ है वो ये है कि मैं लूटिंग वन से लूटिंग वन मिलानी है तो बन जाएगी लूटिंग टू, और इसको अगर मैं यहाँ पर रख के लूटिंग टू यहाँ रखूँ तो ये बन जाएगी लूटिंग थ्री। बट इसके लिए हमें ट्वेंटी टू लेवल और करना पड़ेगा यार, दोबारा से मेरे को अपने एक्सपी फार्म जाना पड़ेगा यार। कोई बात नहीं, वहाँ पर काफी सारे मॉब्स होते हैं, जल्दी से उन्हें मार के अपनी एक्सपी बढ़ा के आता हूँ। तो भाई साहब यहाँ पर ना ये मेरा चौथा राउंड है कि मैं एक्सपी बढ़ाने जा रहा हूँ। पहले मैं बढ़ा कर आया था, बट यहाँ पर जैसे मैंने अपनी दोनों बुक्स को मिलाया तो ये जो बुक है ना गाइस लूटिंग टू की बन गई, बट कोई फायदा ही नहीं हुआ क्योंकि फिर से एक्सपी कम हो गई। तो चलो यार अभी ना जल्दी से इस पर लगा कर देखते हैं। और गाइस फाइनली यहाँ पर हमने अपनी शार्पनेस फोर और लूटिंग थ्री के साथ अपनी स्वॉर्ड को एन्चेंट कर लिया है। तो चलो भाई अभी ना फिलहाल सब कुछ हो चुका है, यहाँ से बस मैं थोड़ा बहुत खाना ले लेता हूँ, बाकी अभी सारा खाना भी खत्म हो जाएगा। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर कुछ काम की चीजें मैंने क्राफ्ट कर लिया, जैसे कि पैंट और हेलमेट हो गए, और साथ में मैंने गोल्ड की बूट्स इसलिए पहन रखे क्योंकि आपको पता होगा नेदर में जो मॉब्स होते हैं पिगमेंट वगैरह उनसे बचने के लिए काम आते हैं, उनको लगता है कि हम लोग उन्हीं के टीममेट है। बाकी अभी फिलहाल जितना भी फालतू का सामान है सारा इसके अंदर स्टोर करवाते हैं, खाने पीने का सामान हो गया, सब कुछ हो गया। और गाइस अभी बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना भाई, इतना ज्यादा टाइम मैंने इसमें लगा दिया। अब पता नहीं यार नेदर पोर्टल में जाकर मेरे को वो जो स्कल है उसको ढूंढने में कितना टाइम लगने वाला है। खैर छोड़ो, अभी वहीं जाकर पता चलेगा। सबसे पहले तो मेरे को एक नेदर पोर्टल, नेदर पोर्टल नहीं, मेरे को एक फोर्ट्रेस फाइंड करना है। वैसे मेरे को एक फोर्ट्रेस पता है, पीछे जाकर नहीं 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 नहीं, नहीं भाई ये चीज मेरे साथ आती हो जाएगी, मेरे को नहीं पता था, मैं गलती से जाके लावा में कूद गया, बट कोई नहीं, इतना चलता है। अरे बुझ जा भाई, इतनी तेज तो आग लगी भी नहीं जितनी देर तक जल रहा हूं मैं। तो गाइस यार फाइनली अब जाकर ये आग बुझी है भाई, कुछ ज्यादा ही हेल्थ नहीं पी गई मजे मजे में। खैर छोड़ो, इतना चलता है। तो गाइस अभी ना जल्दी से यहाँ से मैं निकलता हूँ सीधा अपनी जगह की बैक साइड पर। अब मेरे को अच्छे से तो याद नहीं है, बट मैं एक दो बारी पहले गया था तो वो यही जगह थी। और इस टाइम पर ना गाइस मेरे पास तीन तीन पड़े हुए हैं फायर रेजिस्टेंस, तो मैं थोड़ा सोच समझ के यूज करूंगा और बाकी मेरे से पंगे नहीं लेने का, ठीक है। मैं बता रहा हूँ बहुत बुरी तरह मारूंगा भाई, यहाँ के बंदे गुस्से में लग रहे हैं आज भाई। एक सेकंड, ये पहले मारते नहीं थे, इग्नोर मारते थे, बट आज तो ये लोग सीधा कूट रहे हो भाई। भाई मैं मर जाऊं, वो तेरी भैंस की डांग। एक सेकंड गाइस, अभी ना फिलहाल बहुत ज्यादा बड़ी गड़बड़ हो गई है, अगर मैं मरा ना भाई कुछ भी टुकड़े नहीं मिलने वाले मेरे। सबसे पहले ये पियो। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल उस जगह से भागते भागते मैं काफी ज्यादा आगे आ गया हूँ। बाकी तो यार सबसे पहले ना यहाँ पर शील्ड रखो, टॉर्च हटाओ, सेफ्टी पहले ज्यादा जरूरी है। और गाइस अभी ना फिलहाल खाना वाना खा के मैंने अपनी हेल्थ भर ली है। बाकी यार लास्ट टाइम मेरे को जहां तक याद है वो जो नेदर पोर्टल है ना गाइस, इस जगह पर ही जाकर दिखा था। उस साइड पर मेरा पोर्टल है और इस तरफ में फोर्ट्रेस था। तो चलो अभी ना जल्दी से एक बार आगे चलकर देखता हूँ। और कभी कभार ना मैं पता नहीं क्यों यार फोर्ट्रेस को नेदर पोर्टल बोल देता हूँ। अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ना जब मैं पहली बार यहाँ पर नेदर पोर्टल में आया था तो सबसे पहली जगह ही मैं फोर्ट्रेस गया था, तो मैं बीच बीच में इसको नेदर पोर्टल नाम से बुलाने लग गया था। मेरे को लगता था कि पूरे नेदर पोर्टल में बस यही होता है, बट मुझे नहीं पता था कि ये सब भी इतना होता होगा, बेशन रेमिनेंट पता नहीं क्या क्या। ओ भाई साहब बच गया भाई, ये मैं कहाँ आके गिरा था। अच्छा हुआ कि मैंने पोशन पी रखा है, वरना भी मैं बहुत ही बुरी तरह मरता। तो चलो यार अभी ना जल्दी से यहाँ पर ये जो ब्लॉक्स हैं इन्हें तोड़कर यहाँ से निकलता हूँ, कोई बढ़िया सा रास्ता ढूंढते हैं। बाकी मेरे को पीछे जाना है, मेरी हेल्थ नहीं कम करवानी। तो चलो गाइस फाइनली थोड़ा बहुत ढूंढने के बाद ये वाला फोर्ट्रेस मेरे को मिल चुका है। तो गाइस अभी ना जल्दी से अंदर चलते हैं। बाकी यार जब मैं लास्ट टाइम इसके अंदर आया था मैंने पूरा एक्सप्लोर करा था, बट इस टाइप की तो मैंने कोई जगह देखी ही नहीं थी। तो चलो यार कोई बात नहीं, वैसे भी ये बहुत बड़े होते हैं, पूरी की पूरी भूल भुलैया होती है। तो फिलहाल आगे की तरफ में तो कोई रास्ता है नहीं, यानी कि हमें सीधा इस तरफ में ही जाना है। बाकी यार यहाँ पर और भी लावा है। लास्ट टाइम जब मैं आया था ना मैंने सारे लावा बंद कर दिए थे, बट अभी ये पता नहीं कौन सी गली लग रहा है, मैं ना बैक साइड से एंटर हो गया हूँ इस बारी। तो चलो भाई सबसे पहले इस वाले लावा को मैं यहाँ पर बंद करता हूँ। और गाइस अभी ना जल्दी से आगे चलते हैं, भाई जल्दी से खत्म हो जा। तो चलो भाई वैसे मैं लावा से बच क्यों रहा हूँ, मेरा ये ओके यहाँ पर मेरा जो ये था ना भाई उसकी पूरी खत्म हो चुकी है, मतलब फायर रेजिस्टेंस। तो गाइस यार देखो जो अपनी दो बोटल्स बची हुई है ना फायर रेजिस्टेंस की, इसको मैं बाद में यूज करूंगा क्योंकि यार अभी वापसी जाने के लिए भी एक चाहिए। लावा का कुछ पता नहीं है कहां से आ जाए। बाकी यार एक सेकंड मेरे को ना एक चीज टेस्ट करनी है, ये जो लोग होते हैं ये मतलब कि आग छोड़ते हैं, तो अगर मैं ये पी के इनसे फाइट करूंगा तो क्या होगा मेरे को ये देखना है। मतलब कि यार फिर तो ये हमें डैमेज पहुंचा ही नहीं पाएंगे। एक सेकंड रुक जाओ। बाकी यार यहाँ पर इसे मैं मार कर देखता हूँ। वो भाई सब कितना ज्यादा सिंपल था। इसका स्पॉनर कहाँ पर? ओके तो ये रहा इसका स्पॉनर गाइस अभी ना जितने मर्जी आए मैं सबको मारूंगा और इनको मार के ना गाइस मैं दबा के ब्लेज रोड ले जा सकता हूँ। वैसे यार ब्लेज रोड का भी ना स्टार्टिंग में मेरे को इतना यूज़ नहीं है, मैंने बेमतलब में ही पी लिया वाला पोशन। तो गाइस यार देखो बिना फिलहाल यहाँ पर मैं इनकी जिंदा होने का वेट कर रहा हूँ। अभी बीच में एक बार तो ये तो मैंने इन्हें मारकर यहाँ पर ब्लेज रोड ले लिया और यहाँ पर एक और आया, एक अटैक दूसरा अटैक और ये ढेर। और यहाँ पर मेरे को लूटिंग वाली की वजह से शायद से ज्यादा ब्लेज रोड मिल लिया। चलो यार बहुत है, बाद में जरूरत पड़ेगी तो आकर ले लेंगे। अभी फिलहाल मेरे को उस ब्लैक वाले स्केलेटन को ढूंढना है, उसको मारना है सबसे पहले, वो सबसे ज्यादा खतरनाक बंदा है। तो जल्दी से ना गाइस फूड मैं कुछ ज्यादा नहीं खा रहा हूँ भाई, एक मिनट रुक जाओ। वैसे फूड वगैरह यहाँ पर मिल जाएंगे, रोटन फ्लैश नहीं मिलेगा भाई, फूड की कमी पड़ सकती है मेरे को लग रहा है। ओके तो स्केलेटन मेरे को मिल गया। वैसे मेरे पास शील्ड है तो मेरे को सोच समझ के फाइट लेनी चाहिए। तो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर स्केलेटन फुल स्पीड में भागता भागता आ रहा है। ये अगर मेरे को मारेगा ना तो गाइस मेरे ऊपर इसका इफेक्ट लग जाएगा। तो चलो यार इसको मैंने मारा, बट मेरे को इससे वो जो मतलब कि स्कल है वो नहीं मिला, बट मेरे को इससे थोड़ी बहुत बोन मिल गई है। बट मेरे को बोन नहीं, मेरे को वो स्कल ही चाहिए फिलहाल सामने की तरफ। ओ भाई मैं डर गया था कि वो क्या चीज़ है, बट वो तो ओ ओ ओ ओ एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, अरे भाई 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 रुक जाओ रुक जाओ, तुम्हारा सबका मैं मुंह तोड़ूंगा वहीं पर आकर। तो गाइस अभी ना काफी सारी ब्लेज रॉड मेरे को मिलने वाले, रेडी हो जाओ। एक दो, ओ ओ ओ हेल्थ कैसे जा रही है, एक सेकंड तुम्हारी भैंस की ना, एक दो तीन चार पाँच, एक इधर इधर इधर, एक और बचा ना, निकल यहाँ से। तो चलो गाइस अभी फिलहाल जितने भी थे सबको मार दिया। 15 ब्लेज रोड हो चुकी है टोटल भाई, खतरनाक ओपी भाई। तो चलो यार अभी ना फिलहाल उसको ढूंढता हूँ मैं सबसे पहले स्केलेटन्स को, यही फायदा है भाई पोशन ऑफ फायर रेजिस्टेंस का। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं इस जगह के अंदर आ चुका हूँ। फिलहाल यहाँ पर मेरे को एक चेस्ट मिली है, चेस्ट के अंदर ओ, ओ राइट में कोई है, राइट में कोई है, मेरे को आवाज आ रही है किसी की। तो एक मिनट पहले चेस्ट से ना यहाँ पर गोल्डन हॉर्स आर्मर है, साथ में एक गोल्डन स्वॉर्ड है और एक गोल्डन इंगट है, ये ले लेते हैं। बाकी पीछे एक चेस्ट और है ओपी यार। तो चलो यार इसको भी लूटते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या है। फ्लिंट एंड स्टील है, बाकी सैडल मेरे को नहीं चाहिए। और आगे कोई रास्ता तो नहीं है ना? चलो भाई आगे कोई रास्ता नहीं है। बाकी इस जगह पर स्केलेटन होते हैं, ऊपर से देखो आवाज भी आ रही है। तो गाइस अभी ना ऊपर संभल संभल के चलना है, ऊपर हंड्रेड परसेंट। ओ भाई सब इतने सारे स्केलेटन, ओ नहीं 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 भाई ये तो सारे भाग कर आ रहे हैं। आजा आजा आजा, एक एक करके चल तेरी ऐसे की तैसी। एक दो, गाइस इसने मेरे को इफेक्ट दे दिया, ये देखो यहाँ पर इफेक्ट लग गया है मेरे ऊपर। और मेरी अब जो हेल्थ है ना गाइस धीरे धीरे वो जाते जाएगी। और ये मैं कहाँ गया, एक सेकंड मैं पता नहीं नीचे कैसे गिर गया। सबसे पहले ना गाइस मेरे को खाना खाना पड़ेगा एकदम आराम से। और ऊपर गाइस अभी भी ना काफी सारे स्केलेटन है, तो मेरे को एकदम आराम से जाना है उनको मारने के लिए। इनको मरने पर ना हमें थोड़ा बहुत कोल भी मिलता है, तो चलो कलेक्ट करते हैं। बाकी काफी सारा नेदर वाटर से कलेक्ट कर लेता हूँ भाई, पोशन बनाने में काम आता है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल काफी सारा नेदर वाटर यहाँ पर मैंने कलेक्ट कर लिया। जल्दी से ऊपर चलते हैं। यहाँ पर गाइस अभी भी वो देखो एक स्केलेटन वो खड़ा हुआ। तो गाइस देखो बिना फिलहाल मेरे पास एक बहुत ही जबरदस्त आइडिया है। उसके लिए ना मेरे को यहाँ पर थोड़ी सी नेदर रैक चाहिए। तो अगर मैं इन नेदर रैक को यहाँ पर लगा दूं और उसके बाद यहाँ पर एक नेदर रैक कुछ इस तरीके से लगा के ऊपर से पहले रास्ता खोल दूं, ठीक है। ओ भाई ये तो ऊपर से आ जाएगा, नहीं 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 वैसे नहीं यार, तीन हाइट चाहिए होगी ना इसको अंदर आने के लिए, ठीक है। और यहाँ पर दो हाइट, आ जा आ जा, आ जा। अब गाइस देखो सारे के सारे भाग के यहाँ पर आ गए हैं और सीधा अब मैं इनके हेडशॉट बजाऊंगा और ये लोग कुछ भी नहीं कर पाएंगे, ये लोग बस बैठ के देखेंगे। बाकी इसके मरने पर भी कॉल ही मिला है, तो मुझे बस इसी तरीके से इन्हें मारते रहना है।
एक ना एक तो मेरे को यहाँ पर स्कल देगा ही। बाकी उस तरफ में एक बंदा हो रहा है, उसको बुला कर लाता हूँ, रुक जाओ। अंधेरा इतना ज़्यादा ना कुछ भी ढंग से दिख नहीं रहा। वैसे शील्ड की जरूरत नहीं है, शील्ड हटाता हूँ, यहाँ पर अपना टॉर्च लगाता हूँ। भाई अभी तो पूरा गेम मेरे हाथ में है। तो गाइस देखो सामने की तरफ में एक स्केलेटन हो रहा है और यहाँ पर ना आने का मैंने रास्ता बना लिया है। सबसे पहले इस स्केलेटन को मैं चैलेंज करता हूँ कि ऊपर अटका पड़ा है क्या? ओ ओ ओ गया बेचारा। और ये ओके गाइस यहाँ पर ये देखो मेरे को एक स्कल मिल गया। चलो भाई ठीक है, तो कुछ इसी तरीके से मेरे को इनको मार के ना स्कल लेने हैं। यहाँ पर एक हो गया ना, ये रहा, नहीं कहाँ पर गया? ओके तो ये रहा वो विदर स्कल। तो मेरे को कुछ इस टाइप से तीन इकट्ठे करने हैं। बाकी ऊपर से मेरे को एक और स्केलेटन की आवाज आ रही है। तो गाइस यार देखो अभी ना फिलहाल ऊपर की तरफ में तो मेरे को कोई जगह नजर नहीं आ रही है। जो फोर्ट्रेस है ना शायद से मैं इसके टॉप पर हूँ, तो मेरे हिसाब से वो जो स्केलेटन है ना गाइस नीचे ही होंगे। बाकी यार यहाँ पर पिगमेंट कब चल कर आ गया? एक सेकंड यार, पीछे की तरफ में एक रास्ता जा रहा है, यहाँ पर चलकर देखते हैं क्या सीन है। बाकी रास्ता भी काफी ज्यादा आगे तक जा रहा है, तो कोई झटके से ना आ जाए यार। अभी अभी शील्ड लगा लो, ठीक है, अभी शील्ड ज्यादा इंपॉर्टेंट है, टॉर्च भाड़ में जाए, ठीक है। तो अभी टॉर्च मैंने हटा दिया है। बाकी ये रास्ता ओ हो हो पूरी भूल भुलैया भाई। अरे शिट, रास्ता आगे बंद हो रखा है। मेरे को लग रहा था घुमा फिरा के पता नहीं कहाँ ले जा रहा है। तो कैसा अभी ना जिस रास्ते से आए हैं उसी रास्ते से नीचे चलते हैं और चल कर देखते हैं और स्केलेटन है या फिर नहीं। तो अभी भाई बहुत सारे स्केलेटन मारने पड़ेंगे। अगर मेरे पास ये लूटिंग थ्री ना होती ना तो भाई फिर तो भूल जाओ कि हमें ये मतलब कि मिलने भी वाले हैं। फिलहाल तेर तू यहाँ क्या कर रहा है भाई, तुम्हारे ये वाले स्केलेटन की जरूरत नहीं है हमें, हमें वो ब्लैक वाले स्केलेटन चाहिए। बाकी यहाँ पर आगे ब्लैक वाले स्केलेटन भाई नीचे ही थे वो, मेरे को पता था भाई। आवाज तो मेरे को देखो पहले ही आ रही थी, बट मैं कंफ्यूज था कि ऊपर है या फिर नीचे। बाकी यार यहाँ पर एक के बाद एक मेरे पे आके अटैक कर जा रहे हैं और मेरे को गाइस एक और हेड मिल चुका है। बढ़िया बढ़िया बढ़िया। अभी ना गाइस अंदर से चलना है, मेरे को उसने इफेक्ट दे दिया है जिस वजह से मेरी हेल्थ कॉन्टिन्यूसली बहुत तेज जा रही है। बच गया भाई, फाइनली मैं बच गया। बहुत तेज हेल्थ गई थी और मैंने उसको मारा। ये देखो यहाँ पर उनको एक और हेड मिल गया। तो बस मेरे को एक हेड और चाहिए और अपना काम हो जाएगा। फिर हम लोग वेदर बनाएंगे, उससे फाइट करेंगे, उसको मारने पे हमें एक वेदर स्टार मिलता है। वेदर स्टार होता है फिर, हाँ वेदर स्टार मिलता है। फिर उस वेदर स्टार से भी काफी मस्त मस्त चीजें होती है, वो आपको आगे पता चलेगी, कोई छोटी मोटी चीज नहीं है और ना ही मैं इतनी जल्दी उसे एक्सप्लेन कर सकता हूँ। बाकी एक सेकंड मैंने इसे मारा भाई, सारे गुस्सा हो गए। शिट यार मैंने क्या गड़बड़ कर, चल तेरी ऐसे की तैसे निकल यहाँ से, आ जाओ सारे आ जाओ, मैं भी देख लूँ तुमको। एक दो, तो चलो गाइस अभी फिलहाल ये जितने भी थे सबको मैंने मार दिया, मैं बेमतलब में डर गया था। तो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने एक स्केलेटन को और मारा और फाइनली मेरे को यहाँ पर एक और विदर स्कल मिल चुका है। तो गाइस यहाँ पर तीनों कलेक्ट हो गए और मेरे पास अभी ना यार बिल्कुल भी फूड नहीं बचा। ओ भाई साहब एक ही बचा हुआ है भाई। अभी ना गाइस जल्दी से जल्दी मेरे को सीधा निकलना पड़ेगा अपने कासल के लिए। और गाइस अभी मेरे को कुछ भी नहीं चाहिए, मैं सोच रहा था सारा सामान लेकर जाएंगे, चेस्ट वेस्ट मैंने काफी सारी छोड़ दी पीछे, बट अभी कुछ नहीं करना। काश यार मैं अपने साथ एंडर चेस्ट लेकर आता और उसके अंदर सारा सामान रखवाया था और मैं मर जाता भले, पर कोई दिक्कत नहीं होती। बट अभी यार यहाँ से निकलना पड़ेगा भाई, वो भी बहुत तेज। और वहां पर देखो छत पर कितने सारे स्केलेटन है। तो गाइस अगर और भी मेरे को चाहिए होंगे तो मैं यहाँ पर आ जाऊंगा, बाकी मेरे को तीन ही चाहिए थे। तो गाइस अभी ना जल्दी से यहाँ से निकल लेता हूँ फटाफट से, पता नहीं पहुंच पाऊंगा या फिर नहीं, वो वहीं चल के मालूम पड़ेगा। तो चलो गाइस यार फाइनली भागते भागते मैंने अपने पोर्टल को फाइनली ढूंढ ही लिया। वैसे ढूंढना क्या यार, कोऑर्डिनेट से पता ही चल जाता है। तो चलो यार अभी ना जल्दी से चलते हैं वापस अपने वर्ल्ड में।
बाकी यार आज तो भैया हालत ही खराब हो गई। वैसे जो काम है ना मुश्किल नहीं था, बट इसके अंदर टाइम काफ़ी ज़्यादा लग गया। अब अच्छी बात तो ये है कि लूटिंग थ्री मेरे को बनानी आ गई, वरना अगर मैं लूटिंग फर्स्ट के साथ चले जाता ना तो मेरे को नहीं पता भाई फिर कितना टाइम लगने वाला था। बाकी भी सब कुछ हो चुका है। तो चलो गाइस यार आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो फटाफट से इस वीडियो को जाकर लाइक कर देना। इस वीडियो पर मैं एम करता हूँ पांच लाख लाइक के लिए, तो सभी लोग जाओ जल्दी से लाइक का बटन दबा के गोल कंप्लीट कर दो। और नेक्स्ट वाले एपिसोड में हम लोग हराने वाले हैं वेदर को। जरूरी नहीं हराने वाले हैं, हो सकता है हार भी सकते हैं, बट जो भी है उसके साथ में फाइट अपने कासल के पास नहीं करने वाला, बहुत दूर जाके फाइट करेंगे, क्योंकि आपको पता है वेदर बहुत ज्यादा खतरनाक होता है। एक बार में समझ लो पांच क्रीपर फूटेंगे उतना डैमेज करता है। तो अगर वो गलती से अपने कासल पर आ गया और फूट गया तो भाई ढेर हो जाएगी हमारी इतनी सारी मेहनत। तो काफी दूर चलेंगे, फिर उससे फाइट लेंगे, उसको हराने पे हमें जो चीज मिलेगी वो बहुत काम की है। तो गाइस सर आप लोग मेरे को कमेंट्स में और इंस्टाग्राम पर जाकर मेरे को विदर को मारने की प्रो टिप्स जरूर बताना है। एंड जिसने अभी तक मेरा Discord सर्वर ज्वाइन नहीं करा तो आप लोग Discord सर्वर भी ज्वाइन कर सकते हो। इंस्टाग्राम एंड Discord दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आज के इस वाली वीडियो में इतने ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.